जी तो आज की वीडियो में हम अपने ट्राउज़र की pant Trouser की स्टिचिंग करेंगे। यहाँ पर मैं अपने ट्राउज़र का जो आसन है उसको मैं जोड़ लूँगी एक साइड को। ये हमने आसन को सिलाई किया है इस तरह। और अब हम दूसरे पांचे के दूसरी साइड का जो आसन है उसको हम जोड़ेंगे। ये दोनों आसन को हमने जोड़ लिया है यहाँ पर। फ्रंट और बैक दोनों आसन को हमने जोड़ा है। जोड़ने के बाद हमने ये देखें, इस तरह एक हमारा पांचा छोटा है, फ्रंट वाली साइड जो है वो कम है और जो बैक है हमारी वो ज़्यादा है, चौड़ाई उसकी हमने ज़्यादा रखी थी। अब हमने क्या करना है, आसन को आसन से जोड़ते हुए हमने जो फ्रंट वाली हमारी सिलाई है उसको हमने करना है। ये हम सिलाई अपनी कंप्लीट करेंगे फ्रंट साइड वाली। नीचे पांचे तक हम इसको सिएंगे एक एक पैर के मार्जिन पे सिलाई के। जब हम सिएंगे तो हमारा एक एक जो साइड है वो छोटी होगी, एक बड़ी होगी। जो छोटी वाली साइड है वो हमने जिस जिधर से हमने कटिंग करते हुए एक एक इंच हमने और मज़ीद काट दिया था, ये हमारा फ्रंट साइड आएगा हमारे Pant Trouser का। और जो हमने चौड़ाई ज़्यादा रखी थी, जो हमारी फुल चौड़ाई है वो हमारी बैक आएगी ट्राउज़र की। इस तरह ये जो फ्रंट वाली साइड्स हैं हम इनको कंप्लीट सिलाई करेंगे दोनों साइड को बराबर रखते हुए बिल्कुल। अब फिर हमने आसन को पहले जोड़ लेना है और फिर आगे फ्रंट वाली जो दूसरी साइड की हमारी जो सिलाई है उसको हम कंप्लीट करेंगे इस तरह से ही। ये हमने पांचे तक दूसरी सिलाई को भी सी दिया है। दोनों सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई हैं फ्रंट वाली। अब मैं नीचे से पांचे की फोल्डिंग करूँगी क्योंकि मैंने यहाँ पे अटैच करना था पैच, तो मैं इसकी बिल्कुल ही कम रखूँगी नीचे से इसकी जो चौड़ाई है, इसकी जो फोल्डिंग है, फोल्डिंग की जो चौड़ाई है मैं वो बिल्कुल कम रख रही हूँ। मैंने मार्जिन नहीं छोड़ा था इसकी फोल्डिंग का पैच लगाने के लिए। ये देखिए ये हमारे पास पैच है और इसका जो एक्स्ट्रा और ऑर्गेन्जा बचा हुआ था कपड़ा ऊपर को मार्जिन, वो मैंने अंदर की तरफ प्रेस कर लिया है अच्छी तरह से मोड़ के, और सेंटर में मैंने निशान लगा लिया है पेंसिल से। इसका मैंने सेंटर मार्क करके ऊपर रख के इस तरह कैपरी के ऊपर रख के मैं इसको मशीन के साथ ही लगा लूँगी पैच को।
इस तरह थोड़ा थोड़ा हम फोल्ड करते जाएंगे और साथ में हम सिलाई लगाते जाएंगे। ये इस तरह करके ये मैंने सिलाई का मार्जिन छोड़ा है ट्राउज़र का, ये दोनों साइड से मैंने छोड़ दिया है पैच। ख्याल रहे कि जो हमने निशान लगाया है वो बिल्कुल सेंटर में आए, हमारे पैच का सेंटर वाली सिलाई तक आ जाना चाहिए वो। इस तरह अच्छे तरीके से मैं इसको फोल्ड करती जाऊंगी और मैं इसको पूरे को लगा लूँगी। ये हमने पूरा पैच अटैच कर दिया है वन साइड पे। जितनी मैंने नीचे से इसकी चौड़ाई रखनी थी वहाँ तक मैंने पैच को काट लिया था पहले। पैच को हमने अटैच कर लिया है और ये बहुत ही नीट एंड क्लीन लग गया है पैच हमारा। अब मैं नीचे कैपरी की जो हमारी सिलाई है वो मैं लगाऊंगी। मैंने सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए पैच को अटैच किया है क्योंकि इसकी मोटी सी तह ना बन जाए, पांचे से बाहर ना निकले। इतना सारा मैंने मैयर करके अटैच इसको इसको किया है पैच को। अब हमने ऊपर जो आसन है हमारा उसकी दोनों जो सिलाइयाँ हैं उनको हमने मिला लेना है अच्छी तरीके से और इस तरह पूरे जो है हमारे ट्राउज़र का नीचे वाला पोर्शन उसको हम मिलाते जाएंगे ताकि इसमें कोई चुनट या झोल ना पड़े। बिल्कुल इसको हम बराबर करके और हम इसकी सिलाई लगाते जाएंगे। ये हमारी अंदर वाली सिलाई लग रही है हमारी pant Trouser की, और इस सिलाई को हम ऊपर आसन तक सिलाई करेंगे, स्टिच करेंगे। और दूसरी साइड पे जाकर हम इसको सिलाई को नीचे उतारेंगे और दूसरे पांचे की भी बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग हम इसकी भी स्टिचिंग करेंगे। यहाँ पर भी मैंने मार्जिन छोड़ा है, बिल्कुल उतनी ही हमने इसकी भी विड्थ ली थी।
फिर हमने आसन की तरफ से पूरे ट्राउज़र की लेंथ को हमने बिल्कुल बराबर कर लेना है। बराबर करते हुए हम इसकी सिलाई लगाएंगे। जैसा कि आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये जो pant Trouser मैं सिलाई कर रही हूँ इसकी पूरी वीडियो है कटिंग की भी मेरे चैनल के ऊपर, दिलकश डिज़ाइनिंग आइडियाज़ के ऊपर। अगर आप लोगों को इसकी कटिंग का ट्यूटोरियल भी चाहिए तो फिर आप प्लीज़ मेरे चैनल को जाके वॉच करें, सर्च करें इसकी कटिंग की वीडियो भी। और जी तो ये हमारी फाइनल लुक है हमारे ट्राउज़र की, pant Trouser की। ये हमने इसकी सीधी साइड कर ली और इसको प्रेस लगा ली है। ये ऊपर हमारा आसन वाला एरिया है और ये नीचे इसका पांचे वाली साइड है। ये इसकी फ्रंट साइड है हमारी ट्राउज़र की। ये जो हमने इसकी एक इंच एक्स्ट्रा कटिंग की थी उसकी वजह से ये लाइन आगे को आ रही है। ये इसकी फाइनल लुक।